अगर आप सेंट्रियोल्स को याद रखना चाहते हैं तो इस फिगर से बहुत इजीली ध्यान रख सकते हैं। सेंट्रियोल्स जो है वो माइक्रोट्यूब्यूल्स का एक बंच की तरह होता है जिसमें चारों तरफ अलग से कोई मेम्ब्रेन नहीं है, यानी कि नॉन मेम्ब्रेनस है। जब भी किसी सेल में सेंट्रियोल होगा तो वो पेयर में होगा और ये दोनों आपस में 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे और इन सेंट्रियोल को कवर करते हुए चारों तरफ एक अमॉर्फस सा मैट्रिक्स प्रेजेंट होगा। इस पूरे को मिलाकर आप बोलेंगे सेंट्रोसोम।